Hii Friends, welcome है मेरी i smart rasoi में। मैं हूं ममता और आप सभी को मेरी i smart rasoi में स्वागत कर रही हूं। आज मैं malai laddu की recipe शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, malai laddu का नाम लेते ही मुंह में पानी आ जाती है। ये खाने में तो बहुत ही अच्छी लगती है, पर मन में आता है इसे बनाए कैसे। पर यकीन मानिए, ये रेसिपी बहुत ही कम मेहनत से और आसानी से बन जाती है। बाजार से जब आप इसे लेने जाते हैं तो ये महंगी भी बहुत आती है और ऊपर से मिलावट अलग। तो आप आराम से इसे घर में बनाएं, वो भी कम मेहनत से और पूरी प्योर एंड हेल्दी। फ्रेंड्स, अगर अब तक आप लोगों ने i smart rasoi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। उसके बाद ऑल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास उसकी नोटिफिकेशन पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, इस मज़ेदार सी मिठाई को बनाते हैं। सुपर सॉफ्ट मलाई लड्डू बनाने के लिए मैंने ली है 1 लीटर दूध। ये मिठाई पूरी 1 लीटर दूध से ही बन जाएगी। पहले हम इससे छेना तैयार करेंगे। तो मैं इसे गैस पर बैठा रही हूँ। यहाँ मैं 1 लीटर दूध में से 750 एम एल दूध से छेना बनाऊंगी और करीब 250 एम एल दूध को बाद में यूज करूंगी। ये मैं अंदाजन ले रही हूँ। अब इसे उबलने देते हैं। फ्रेंड्स, इतने दूध से जब आप malai laddu तैयार करेंगे तो आप आराम से मीडियम साइज के 13 से 14 लड्डू बना लेंगे। अगर यही चीज़ जब आप खरीद कर लाते हैं तो आपको दोगुनी से ज़्यादा कीमत देनी पड़ती है, ऊपर से मिलावट अलग। आप देखिएगा ये कितनी आसानी से तैयार हो जाएगी। तो आप इसे इतनी आसानी से बना सकते हैं, तो क्यों ना इसे घर में ही आराम से बना लें। और फ्रेंड्स, जब आप घर में बनाते हैं तो आप प्योरिटी की पूरी गारंटी पाते हैं, सो अलग। देखिए, दूध में अब उबाल आ चुकी है तो हम गैस को बंद कर देते हैं। अब ये मैं ली हूँ एक नींबू का रस और उसे 1 कप पानी में निचोड़ ली हूँ। अब इसे चलाते हुए थोड़ी-थोड़ी करके इसमें डालेंगे। इस तरह से आप जब छेना को तैयार करते हैं तो छेना चिम्मड़ नहीं होती है, बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार होती है। उबलते हुए दूध में नींबू कभी भी ना डालें। जब दूध उबलना शुरू हो जाए तो गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद ही इसमें नींबू का रस या फिर विनेगर, जिस चीज़ से भी आप फाड़ रहे हैं उसे डालें, तो छेना पूरी सॉफ्ट बनेगी। ये देखिए, ये पूरी तरह फट चुकी है और इसकी पानी आप देखिए अलग हो चुकी है। अब हम इसे इस कपड़े से छान लेंगे और इसकी पानी को इसमें से अलग कर लेंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि इसमें से नींबू की टेस्ट निकल जाए। अब इसे थोड़ी निचोड़ लेते हैं और थोड़ी देर के लिए कहीं इसे टांग देते हैं।
ये देखिए हमारी छेना तैयार हो गई। अब इसे मसलेंगे। देखिए कितनी अच्छी सॉफ्ट ये बनी है। अब इसे हमें थोड़ी देर मसलना है। करीब दो तीन मिनट तक मैंने इसे मसला है। अब इसे अलग रख देते हैं। ये मैंने कढ़ाई को गैस पर रखा है। अब जो 250 ml दूध हमने बचा कर रखे थे उसे ले लेते हैं। अब इसे हमें गाढ़ी करनी है। हमें इसे सुखाकर आधी से भी कम कर देनी है। Friends, अगर इस स्टेज में आप चाहें चार चम्मच milk powder को थोड़ी सी पानी में घोलकर इसे डाल सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कॉन्डेंस्ड मिल्क है तो दो चम्मच उसे भी यूज कर सकते हैं, जिससे malai laddoo और रिच बन जाएगी। पर अगर आप इसे ना भी डालना चाहें तो भी लड्डू बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। ये ऑप्शनल है, मैं यहाँ वो सब कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, मैं सिर्फ दूध से ही बना रही हूँ, जैसे हलवाई लोग बनाते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन बड़े चम्मच चीनी। आप अपने हिसाब से चीनी कम या ज़्यादा लें। इसे डालकर चला लेते हैं। फ्लेवर के लिए थोड़ी सी दरदरी कुटी इलायची पाउडर। अब इसमें छेना को डालेंगे। अब इसे हम इसमें डालकर चलाएंगे। इसे चला चला कर अच्छी तरह से मिक्स करें। देखिए इसमें थोड़ी थोड़ी लम्स जैसी रह गई है, तो हम ये चम्मच से इसे मिला लेंगे। ये देखिए पूरी तरह मिल गई है और एक स्मूथ पेस्ट जैसी बन गई है। ये मैं ली हूँ दो बड़े चम्मच मलाई। ये साधारण सी मलाई है जो हमारे घर में दूध में ऊपर की सतह पर जम जाती है, ये वही मलाई है। अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर डालें, और आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, इसे आप ना भी डालें तो चलेगा। लड्डू आपकी परफेक्टली बनेगी। इसे अब चलाते हैं। अब इसे हम एक गाढ़ी डो की तरह तैयार करेंगे। इसे हमें पूरी लो फ्लेम पर बनाना है, नहीं तो अगर ये नीचे से चिपक जाएगी तो हमारी malai laddoo सफ़ेद नहीं दिखेगी, और malai laddoo सफ़ेद ही अच्छी लगती है। तो आप इस बात का ध्यान रखें। Friends, ये ऐसी लड्डू है, इसमें कुछ भी ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है ही नहीं, सिर्फ दूध से ही ये बहुत अच्छी और परफेक्टली बन जाती है। तो आप बिल्कुल भी चिंता किए बगैर इसे सिर्फ दूध से भी बहुत अच्छी से बना सकते हैं। टेस्ट में कोई भी फर्क नहीं आएगी। अब हम इसे इतना ही सुखाएंगे।
अब ये ठंडी हो चुकी है। अब इसे हम थोड़ी मसल लेते हैं और एक डो जैसा बना लेते हैं। ये देखिए, अब इसमें से थोड़ी सी पोर्शन लेंगे और हल्के हाथों से इसे गोल करेंगे और लड्डू बनाएंगे। इस लड्डू को बांधने में कोई मेहनत नहीं है। ये इतनी सॉफ्ट है, मैं तो कहूँगी ये पूरी सुपर सॉफ्ट है। ये देखिए कितनी अच्छी से बन गई। इसी तरह से सारे बना लीजिए। इसे केसर से, बादाम से या फिर पिस्ता इसके ऊपर लगा लीजिए, बहुत ही सुंदर दिखती है। और अगर आप चाहें तो इसे थोड़ी अलग लुक देने के लिए थोड़ी सी milk powder ले लें और जब मेहमानों को सर्व करना हो तब इसे इस तरह से कोट कर लीजिए और सर्व कीजिए। बहुत ही यूनिक लुक आएगी। ये देखिए, वैसे तो malai laddu प्लेन सफ़ेद सफ़ेद ही सुंदर लगती है, पर आपको जैसा पसंद आए वैसा कीजिए। ये देखिए, ये पूरी परफेक्टली बनकर तैयार हो गई है, कितनी अच्छी लग रही है। Friends, इस सिंपल सी सुपर सॉफ्ट malai laddu को घर में बनाइए और कम मेहनत में ज़्यादा तारीफ पाइए। बनाने के बाद अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो i smart rasoi को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। उसके बाद ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें ताकि Simple...Yet Lajabab recipes की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे और कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। Thank you friends, आज के लिए इतना ही। बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में और एक आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you.